प्रिय व्यूअर्स, ये SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन UPSC और स्टेट पीसीएस से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ आपको दिए जाएंगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए देखते हैं आज के अपने पहले प्रश्न को। राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसका गठन उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार विभाग द्वारा किया गया है। दूसरा, इसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। तीसरा, इसमें गैर आधिकारिक सदस्य भी शामिल होते हैं। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। अब चलिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। देश में नवाचार तथा स्टार्टअप के पोषण हेतु एक मजबूत परिवेश निर्माण के लिए उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार विभाग द्वारा जनवरी 2020 में राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद का गठन किया गया है। सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देने और व्यापक स्तर पर रोजगार सृजन के सरकार के लक्ष्य को प्राप्त करने में यह परिषद सलाहकार की भूमिका निभाती है। राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की अध्यक्षता वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री द्वारा की जाती है। संबंधित मंत्रियों, विभागों, संगठनों के नामित व्यक्ति जो भारत सरकार में संयुक्त सचिव के पद के नीचे के ना हों, परिषद के पदेन सदस्य होते हैं। उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के संयुक्त सचिव को इस परिषद का संयोजक नियुक्त किया जाता है। इस परिषद में गैर आधिकारिक सदस्य भी नामांकित किए जाते हैं, जैसे सफल स्टार्टअप के संस्थापक, भारत में कंपनी बनाने व विकसित करने वाले अनुभवी व्यक्ति, स्टार्टअप्स में निवेशकों के हितों का प्रतिनिधित्व करने में सक्षम व्यक्ति, इंक्यूबेटर्स एवं उत्प्रेरकों के हितों का प्रतिनिधित्व करने में सक्षम संघ एवं औद्योगिक संघों के प्रतिनिधि। राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद के गैर आधिकारिक सदस्यों का कार्यकाल दो वर्ष का होता है। हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की पहली बैठक आयोजित हुई है। इस प्रकार कथन एक और तीन सही है, जबकि कथन दो गलत है। इसलिए इसका सही उत्तर क्या होगा? Option C. चलिए देखते हैं आज के अपने दूसरे प्रश्न को। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, यह संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी है जिसकी स्थापना यूएन आर्थिक एवं सामाजिक परिषद द्वारा की गई है। दूसरा, इसके द्वारा state of world population report 2021 जारी की गई है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी केवल एक और दो, डी ना तो एक ना ही दो।
सही उत्तर है ऑप्शन सी। देखते हैं इसकी व्याख्या क्या है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष संयुक्त राष्ट्र की यौन एवं प्रजनन स्वास्थ्य एजेंसी है। शुरुआत में इसका नाम जनसंख्या गतिविधियों के लिए संयुक्त राष्ट्र कोष यानी यूएनएफपीए था। इसे वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में ट्रस्ट फंड के रूप में स्थापित किया गया था। इसका परिचालन वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू हुआ। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में इसे आधिकारिक रूप से संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष नाम दिया गया। इसे संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद द्वारा स्थापित किया गया। यह संयुक्त राष्ट्र महासभा का एक सहायक अंग है। यह प्रत्यक्ष रूप से सतत विकास लक्ष्यों, तीन स्वास्थ्य, चार शिक्षा, पांच लिंग समानता के संबंध में कार्य करता है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष द्वारा state of world population report 2021 जारी की गई है। इसका शीर्षक my body is my own है। यह पहली बार है जब संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट ने शारीरिक स्वायत्तता पर ध्यान केंद्रित किया है। इसे महिलाओं द्वारा बिना हिंसा एवं डर के अपने शरीर से संबंधित विकल्प चुनने के अधिकार के रूप में परिभाषित किया है। इस रिपोर्ट के माध्यम से महिलाओं द्वारा अपने शरीर के बारे में स्वयं निर्णय लेने की उनकी क्षमता को मापा गया है। रिपोर्ट के अनुसार सत्तावन विकासशील देशों की लगभग 50 प्रतिशत महिलाओं को अपने शरीर के बारे में निर्णय लेने का अधिकार नहीं है। इन निर्णयों में गर्भ निरोधक का उपयोग, स्वास्थ्य देखभाल की मांग और यौन इच्छा संबंधी निर्णय शामिल हैं। इस प्रकार दोनों कथन सही है, इसलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। देखते हैं आज के अपने तीसरे प्रश्न को। पोंजी योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, इस योजना में पुराने निवेशकों को रिटर्न नए निवेशकों से प्राप्त धनराशि से प्रदान किया जाता है। दूसरा, इसमें बाद में पैसा लगाने वालों को अधिक लाभ प्राप्त होता है। तीसरा, इसमें किसी व्यावसायिक गतिविधि में निवेश न करके कुछ व्यक्तियों से पैसा एकत्रित किया जाता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन, डी उपयुक्त सभी। सही उत्तर है ऑप्शन सी। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। पोंजी स्कीम से आशय ऐसी फर्जी योजनाओं अथवा निवेश से है जिसमें संचालक पुराने निवेशकों को रिटर्न नए निवेशकों से प्राप्त धनराशि से देता है। अर्थात इसमें कोई वित्तीय कंपनी लोगों की स्वीकृति बचतों पर ब्याज एवं मूल राशि का भुगतान किसी लाभदायक निवेश से नहीं बल्कि नए ऋणों तथा जमाओं से करती है। पोंजी योजना में निवेशकों को भारी रिटर्न का लालच देकर निवेश के लिए आकर्षित किया जाता है। इसमें किसी व्यावसायिक गतिविधि या कारोबार में पैसा न लगाकर अन्य व्यक्तियों से पैसा जुटाकर कुछ व्यक्तियों को रिटर्न के रूप में दिया जाता है।
पोंजी योजनाएं पुराने निवेशकों को रिटर्न प्रदान करने के लिए नए निवेशक के निरंतर प्रवाह पर भरोसा करती हैं। इस प्रवाह के समाप्त होने पर यह योजना विफल हो जाती है। इसमें बाद में पैसा लगाने वाले अधिकतर लोगों का पैसा डूब जाता है। पोंजी योजना का नाम वर्ष 1919 में चार्ल्स पोंजी नामक एक ठग के नाम पर पड़ा। वित्तीय इतिहास में सबसे बड़ी पोंजी योजना शुरू करने के दोषी ठहराए जाने वाले Wall Street financer Bernie Madoff की हाल में ही मृत्यु हो गई। इन्हें डेढ़ सौ वर्ष की सजा सुनाई गई थी। इस प्रकार कथन एक और तीन सही है, जबकि कथन दो गलत है। इसलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। देखते हैं आज के अपने अगले प्रश्न को। एस डार्केट टेरोसॉरस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, यह विशाल सरीसृप की प्रजाति है जो अब विलुप्त हो चुकी है। दूसरा, यह प्रजाति आसमान में उड़ने में सक्षम थी। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर है ऑप्शन सी। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। एस डार्केट टेरोसोरस विशाल सरीसृप थे जो लगभग पैंसठ मिलियन वर्ष पूर्व विलुप्त हो गए थे। ये आसमान में उड़ने वाले सरीसृप थे जिनकी गर्दन जिराफ की तुलना में अधिक लंबी थी। एक नए शोध के अनुसार इन जीवों की लंबी पतली गर्दन एक जटिल आंतरिक संरचना से जुड़ी होती थी। यह विशेषता केवल इन्हीं जीवों में देखी गई है। टेरोसोरस प्रजाति सरीसृप वर्ग के अंतर्गत आती है जो कि डायनासोर से संबंधित है। कीटों के बाद यह पहला ऐसा जंतु है जो उड़ने में सक्षम है। यह आकार में अत्यंत बड़े तथा अत्यंत छोटे भी हो सकते हैं। इस प्रकार दोनों कथन सही है, इसलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। देखते हैं आज के अपने अंतिम प्रश्न को। पुरातत्वविदों द्वारा एक नगर जिसे स्वर्ण नगरी नाम दिया गया है की खोज कहाँ की गई है? ए इटली, बी मिस्र, सी वियना, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन बी। व्याख्या देखते हैं। कुछ वर्ष पूर्व मिस्र के पुरातत्वविदों ने नील नदी के पश्चिमी तट पर एक नगर की खोज की थी और दावा किया था कि यह नगर लगभग 3000 वर्ष पुराना है। इसे स्वर्ण नगरी भी कहा गया है। यह नगर मिस्र के दक्षिण राज्य लग्जर में खोजा गया है। पुरातत्वविदों के अनुसार इस नगर का नाम एटन था। इस शहर पर 18 राजवंशों के युग के राजा एमेनोटेप थ्री, उनके पोते तूतनखामेन तथा उसके पश्चात राजा ए ने शासन किया था।
यहाँ से भोजन संग्रहण के लिए ओवन, मिट्टी के अलंकृत पात्र, बेकरी व एक बड़ा रसोई घर, कंटीली तारों से युक्त दीवार, विभिन्न आभूषण, रंगीन बर्तन, ताबीज इत्यादि प्राप्त हुए हैं। इसके अतिरिक्त शहर के एक हिस्से से फेरोहो के शासनकाल के उपकरण तथा दूसरे हिस्से से एक बड़ा कब्रिस्तान भी मिला है। वस्तुतः फेरो प्राचीन मिस्र में राजा या प्रभावशाली व्यक्ति होते थे। नील नदी के पश्चिमी तट पर अवस्थित शहर एटन के निकट से the colony of Memnon, Medinet Habu तथा राजा रामसेस द्वितीय के स्मारक मंदिर भी मिले हैं। ये सभी मिस्र के लोकप्रिय पर्यटन स्थल हैं। ऐसे में इस नई खोज से मिस्र में पर्यटन क्षेत्र में अत्यधिक वृद्धि हो सकती है, इसलिए विकल्प बी इसका सही उत्तर है।